यह video science class 10 chapter 12 का पार्ट 10 है और इसके पहले हम लोग पढ़ रहे थे रेजिस्टेंस के बारे में, किस प्रकार से एक कंडक्टर का रेजिस्टेंस अलग-अलग फैक्टर्स पर निर्भर करता है। तो हम लोगों ने क्या देखा था, यदि ये कंडक्टर वायर है तो इसका रेजिस्टेंस अलग-अलग फैक्टर्स पर निर्भर करता है। मतलब इसका यदि हम लोग लेंथ को बढ़ा दें या घटा दें तो इसका रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा। इसका थिकनेस यानी कि क्रॉस सेक्शन के एरिया को हम लोग बढ़ा दें या घटा दें तो इसका रेजिस्टेंस चेंज हो जाता है। इसका मटेरियल हम लोग बदल दें तो इसका रेजिस्टेंस क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। हम लोगों ने क्या देखा, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शन एल और इस प्रकार से इनवर्सली प्रोपोर्शन क्या होता है, ए। और जब हम लोग इसको मिलाते हैं तो क्या हो गया, आर एल बाय ए। और इसको हटा के, डायरेक्टली प्रोपोर्शन हटा के हम लोग एक कांस्टेंट रखते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रो एल बाय ए। तो यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। अब हम लोगों को पढ़ना है रो के बारे में। Where rho is a constant of proportionality and is called the electrical resistivity. इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी बोलते हैं, of the material of the conductor. तो इस कंडक्टर में जो मटेरियल हम लोगों ने यूज किया है उसी को, उसी के रेजिस्टिविटी को हम लोग रो कहते हैं। मतलब कि यह जो मटेरियल है, क्या मटेरियल यहाँ पर यूज हुआ है, रेजिस्टिविटी का संबंध उस मटेरियल से है। The SI unit of resistivity is ohm metre. तो एसआई यूनिट रेजिस्टिविटी का क्या हो गया, ओम मीटर। तो आप देख सकते हैं R is equal to rho L by A. तो यदि रो लिखना हो तो हम लोग क्या लिखेंगे, R into A by L. R का एसआई यूनिट क्या हो गया, ओम, ए का मीटर स्क्वायर, और यहाँ पे हम लोग यदि मीटर करते हैं और यहाँ पर इस प्रकार से हम लोग करेंगे तो ये क्या हो गया, रो सॉरी ओम मीटर, यानी कि रो का जो एसआई यूनिट हम लोग निकालेंगे इस प्रकार से वह क्या हो जाएगा, ohm metre. It is characteristic property of the material. तो जैसे हम लोगों ने अभी तुरंत पढ़ लिया है कि यदि कोई मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं, उस मटेरियल का, उस कंडक्टर के मटेरियल का जो रेजिस्टिविटी है या फिर इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रो। मतलब इसके मटेरियल का रे-, जो रेजिस्टिविटी है उसको हम लोग रो कह रहे हैं। इसका क्या मतलब हो गया कि यह जो रो है, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी है, वह उस मटेरियल का क्या है, कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है। The metals and alloys have very low resistivity in the range of, इतना जो लिखा हुआ है तो आप देखेंगे कि जो मेटल्स होते हैं या अलॉयज होते हैं उनके रेजिस्टिविटी क्या होते हैं, कम।
They are good conductors of electricity. तो रेजिस्टिविटी के टर्म्स में हम लोगों ने देख लिया, रेजिस्टिविटी मटेरियल पर निर्भर करता है, किसी मटेरियल का यह क्या है, कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी होता है। तो जिसका रेजिस्टिविटी कम होगा वह अच्छा कंडक्टर होगा और जिसका रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा होगा वह बैड कंडक्टर होगा, या अच्छे प्रकार से बोले तो बैड कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY होगा। They are good conductors of ELECTRICITY. Insulators like rubber and glass have resistivity of order of the order इतना है। आप देख सकते हैं रबर है, ग्लास है, उसका रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा है। तो यदि रेजिस्टिविटी उस पदार्थ का बहुत ज़्यादा है तो वह क्या होगा, इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा। Both the resistance and resistivity of a material vary with temperature. तो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म लिखा गया है आपका, ये जो रेजिस्टेंस है और रेजिस्टिविटी है वह टेम्परेचर के साथ क्या करता है, वेरी करता है। यही कारण था कि हम लोगों ने देखा था V is equal to I R, तो V is equal to I R Ohm's law हम लोगों ने देखा था। तो हम लोगों ने यह भी पढ़ा था कि वहां पर टेम्परेचर को हम लोग चेंज नहीं होने देते, मतलब कि वह खास टेम्परेचर पे यदि यह प्रयोग हो रहा होगा तभी V बराबर क्या होगा, I R. तो यहाँ आप देख सकते हैं टेबल यहाँ पर दिया गया है, reveals that resistivity of an alloy is generally higher than that of its constituent metal. तो एक अलॉय है उसका रेजिस्टिविटी जनरली क्या होता है, ज़्यादा होता है। सबसे पहला चीज इस टेबल में ये जो रेजिस्टिविटी दिखाया गया है उसको आपको याद नहीं करना है, यदि एग्जाम में प्रश्न आता है तो उसके साथ इसको दिया जाएगा। दूसरा, अलॉय में जो जो अलॉय यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि कॉन्स्टेंटाइन है तो उस किस चीज़ का अलॉय है, तो ये आपको तीनों याद कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप देखेंगे कि इसका रेजिस्टिविटी क्या है, ज़्यादा है, लेकिन इसको जो एलिमेंट बना रहे हैं उसका रेजिस्टिविटी क्या है, कम है। Alloys do not oxidise burn radially at high temperature. For this reason they are commonly used in electric heating devices. तो इलेक्ट्रिक हीटिंग डिवाइसेस जैसे कि हीटर हो गया, आयरन हो गया, टोस्टर हो गया, उसमें अलॉय का यूज किया जाता है, क्योंकि जनरली क्या होगा, बहुत हीट होने पर भी वह ऑक्सीडाइज नहीं होगा, बर्न नहीं होगा। Tungsten is used almost exclusively for filaments of electric bulb. तो ये भी बहुत बार आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि इलेक्ट्रिक बल्ब है उसमें जो फिलामेंट होता है किस चीज़ का बना होता है, तो टंगस्टन का बना होता है। तो ये सारे कुछ कॉमन प्रश्न हैं जो कि आपको पूछा जाएगा। Whereas copper and aluminium are generally used for electrical transmission lines. तो कॉपर और एल्यूमिनियम का हम लोग जनरली जो ट्रांसमिशन लाइन होता है या फिर हम लोग जो घर में ELECTRICITY यूज करते हैं वहाँ वायर के लिए यूज किया जाता है। इसके बाद आप देख सकते हैं बहुत सारे न्यूमेरिकल यहाँ पर बताया गया है, तो हम लोग इस न्यूमेरिकल को नेक्स्ट के वीडियो में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।